नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar और एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो है मैं आपको जो है बेसिक pathology जो है लैब जो है किसी को स्टार्ट करना है तो बहुत सारे लोगों ने मेरे को सवाल किया है, तो जो है मैं आपको आज जो है हम बेसिक एक pathology का लेबोरेटरी जो है उसको जो है उसका arrengement कैसे करते हैं और उसके बाद जो है कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट और क्या क्या चीज़ जो है हमें ज़रूरी सामान जो है हमें लैब के अंदर होना चाहिए और किस तरीके से उसका सेटअप होना चाहिए, इन सारे विषयों पर जो है हम डिटेल में बात करेंगे। तो जैसे कि बेसिक चीज़ आपको पता होगा, तो जैसे कि हमें एक पैथोलॉजी लैब जो है हमें स्टार्ट करना है तो उसके लिए जो है बेसिक बेसिक इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वो आप सबको पता होगा। उसके बाद मैं सारी चीज़ आपको दिखाऊंगा भी, लैब में कौन कौन से सामग्री हैं वो भी मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाऊंगा और पूरा वीडियो आप आखिरी तक देखें। और थोड़ा कुछ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपको जो है सबसे पहला चीज़ जैसे कि आपको रिसेप्शन रखना है तो रिसेप्शन में जो है आपको बैठने की सुविधा होनी चाहिए पेशेंट के लिए, और उसके बाद कलेक्शन के लिए जो है उनका अलग से जो है एक चेयर होना चाहिए कलेक्शन के लिए, ठीक है। उसके बाद जो है आपका एक रिसेप्शन के हिसाब से जो है आपका एक टेबल और कुर्सी अलग होना चाहिए और उसमें एक सिस्टम रखें आप, और उसके साथ साथ एक प्रिंटर, ताकि उसमें जो है आप रिपोर्ट जो है प्रिंट कर सकें, ठीक है। तो एक सिस्टम या तो आप लैपटॉप रख सकते हैं या फिर आप डेस्कटॉप रख सकते हैं, जो आपको उचित लगता है, ठीक है। तो उसमें यदि आप चाहें तो सॉफ्टवेयर यदि आप किसी से बनवाना चाहें, ठीक है, तो जो रिपोर्ट आपको प्रिंट करना है तो उसके लिए सॉफ्टवेयर भी सॉफ्टवेयर या ऐप जो होते हैं, ठीक है, तो ऐप तो अपने मोबाइल के लिए होता है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर है वो आप बनवा सकते हैं ताकि उसके द्वारा जो है आप जो है उसमें प्रिंट रिपोर्ट जो है जो भी रिपोर्ट आते हैं किसी भी टेस्ट का तो वो जो है उसमें आप प्रिंट दे सकते हैं। अलग अलग जो है टेस्ट के लिए अलग अलग, जैसे बायोकेमिस्ट्री का आपको जो है रिपोर्ट तैयार करना है तो बायोकेमिस्ट्री के लिए अलग, हेमेटोलॉजी के लिए अलग, माइक्रोबायोलॉजी के लिए अलग, तो इस तरीके से जो है डिपार्टमेंट वाइज जो है अलग अलग तरीके से जो है आप रिपोर्ट जो है उसमें प्रिंट करके जो है उनको दे सकते हैं टाइप करके, ठीक है। तो जो सॉफ्टवेयर जो आपका रहेगा तो उसमें जो है आप क्या करेंगे, सारा चीज़ पहले से इंक्लूडेड रहेगा, जो आपका रिपोर्ट आएगा वही रिपोर्ट जो है आपको टाइप करना है और उसके बाद जो है उनको रिपोर्ट प्रिंट करके जो है दे देना होता है, ठीक है। तो इतना हो गया। उसके बाद जो है आपके लैब में क्या होना चाहिए, नेसेसरी चीज़ें जो है आपको वेस्ट जो है मैनेजमेंट सिस्टम जो है बायोमेडिकल वेस्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया था, वीडियो भी बना है उसके ऊपर, तो उसका प्रॉपर तरीके से जो डस्टबिन अलग अलग कलर के होनी चाहिए, ठीक है। उसमें जो है हमें जो हमारे लैब के अंदर जो भी वेस्ट जो है चीज़ें हैं वो जो है हमें प्रॉपर डस्टबिन में जो है रखना है। उसके साथ साथ जो है अलग से जो है आपको बाथरूम की सुविधा होना चाहिए ताकि यूरिन का सैंपल या बाकी सैंपल जो है आपको वहाँ से कलेक्ट करवाना है तो वो जो है उसके लिए आपके लेबोरेटरीज़ के अंदर जो है उसकी भी सुविधा जो है आपको प्रोवाइड करनी होगी। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके और रिसेप्शन और आपका जो लेबोरेटरी वर्क एरिया है, ठीक है, तो वो वर्क एरिया जो है आप उसमें पार्टीशन दे दीजिए ताकि जो है वो देखने में भी अच्छा रहे और आपका जो काम करने का जो है वर्क एरिया वो जो है अलग से सेपरेशन उसमें होना चाहिए, ताकि सेपरेट जो है आप अंदर अगर आप एसी भी लगाना चाहें बाय चांस तो आप उसमें एसी भी लगा सकते हैं कि अगर आप इंस्ट्रूमेंट रखते हैं तो, ताकि उनको जो है एसी की ज़रूरत होती है, इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं उनको, तो वो जो है सेपरेट होना चाहिए, तो आप वो सेपरेट रखें। और उसके अंदर जो है सारा फर्नीचर का वर्क आप कर सकते हैं या फिर प्लेटफॉर्म बनवा सकते हैं, रैक उसमें बनवा सकते हैं, ताकि जो आवश्यक सामग्री है वो जो है उसमें आप रख सकें और स्टोर करके रख सकें। कुछ ऐसे रिएजेंट होते हैं जिनको जो है डार्क प्लेस में रखना होता है, सनलाइट से बचाना होता है या लाइट के रेस से जो है उनको बचाना होता है, तो उनको जो है आप वहाँ पर जो है स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। तो और बाकी जो है जितने भी किट से जो जांचें होती हैं वो किट मंगवा करके, जैसे कि मैंने आपको जो है पूरा आगे बताया है, एक फ्रिज होना चाहिए, फ्रिज तो कंपलसरी है। उसके साथ साथ बेसिक चीज़ें जैसे कि इंक्यूबेटर हो गया, सेंट्रीफ्यूज हो गया, कैलोरीमीटर हो गया और पिपेट्स वगैरह हो गए, ठीक है, और टेस्ट ट्यूब हो गए और जो आपका वाइल्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें जो है बेसिक चीज़ें। और जो रिएजेंट आपको जो है आवश्यक होते हैं जिन टेस्टों के लिए, वो रिएजेंट भी आपको जो है पूरा परचेस करना होगा। उनके सारे के जो है प्राइजेस अलग अलग होते हैं, कंपनी के हिसाब से जो है प्राइजेस जो है उसमें कम ज़्यादा होते रहते हैं। तो कुल मिलाकर के अगर हम खर्चे की अगर बात करेंगे तो खर्चा जो है आपको बेसिक आपको स्टार्टिंग करना है ग्राउंड लेवल पे, तो उसमें जो है आपको खर्चा जो है जैसे कि लाख 1.5 लाख के समथिंग जो है आपका खर्चा उसमें आ जाएगा। उसके बाद अगर आपको जो है सेल काउंटर और एनालाइज़र वगैरह रखना है बायोकेमिस्ट्री के लिए, तो उसमें जो है थोड़ा सा आपका और ख़र्चा बढ़ जाएगा, मतलब 3 लाख 4 लाख तक जो है आपका खर्चा पहुंच सकता है। तो ये जो हो गया बेसिक लेबोरेटरीज़ के लिए जो है मैंने आपको बता दिया, गाइड आपको कर दिया। तो इतना जो है आप खर्चा करके जो है अपना एक पैथोलॉजी लैब जो है आप ओपन कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो है जो आपका अर्निंग होगा, जो टेस्ट आप करेंगे उसका जो है आप रेट लिस्ट जो है आप लगा करके रखें अपने लैब में कि कौन कौन से जो है जांचों के लिए कितना जो है आप रेट जो है तय करके रखे हैं, तो वो रेट लिस्ट भी आपको लगाना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो वीडियो जो है हम आगे देखते हैं, पूरा लैब आपको दिखाऊंगा और कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट जो है आवश्यक तरीके से जो है हमने अरेंजमेंट करके रखा है और कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट है उनके बारे में भी जो है हम लैब में पूरा विजिट आपको करा के बताऊंगा और उनकी प्राइजेस वगैरह सब आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को देखते हैं। सामग्री होना चाहिए और कैसे सेटअप जो है उसका होना चाहिए और थोड़ा कुछ जो इसमें कितना आपका जो है बजट और ख़र्चा कितना आ सकता है वो सारी चीज़ जो है मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि मैं अभी ये लैब में हूँ, पैथोलॉजी लैब में, तो यहाँ पर जो है थोड़ा कुछ आप देख सकते हैं, जैसे कि ये सेटअप जो है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, है ना। तो ये जो मशीन रखी है हमारे पास, तो ये जो है इंक्यूबेटर की मशीन रखी हुई है, ठीक है। तो उसके बाद इसके बाद इधर आओगे तो स्टेनिंग का जो है ये प्लेटफॉर्म रखा है, फिर ये माइक्रोस्कोप रखा है, उसके बाद जो है ये हमारे पास जो है सेंट्रीफ्यूज की मशीन रखी है, ठीक है। फिर ये पिपेटिंग वगैरह रखे हैं यहाँ पर, ठीक है, माइक्रो पिपेट हैं और उसके बाद जो है टिप्स हैं उनके। और ये जो है हमारे आपके जो है टेस्ट ट्यूब के जो है स्टैंड हैं और आपके वाइल हैं यहाँ पर ब्लड कलेक्शन करने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद जो है आप इधर आओगे तो ये बेसिक चीज़ें जैसे कि कैलोरीमीटर है, अभी तो ये पैक है कलोरीमीटर। तो कलोरीमीटर भी जो है बेसिक जो है रिक्वायरमेंट में आता है, तो ये कलोरीमीटर तो आपके लैब में होना ही चाहिए, ठीक है। तो बहुत जो है ज़रूरी जो है इंस्ट्रूमेंट है। और उसके बाद यदि आपका बजट यदि आप ज़्यादा करना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो है बायोकेमिस्ट्री का एनालाइज़र आपको दिख रहा होगा, ठीक है, सेमी ऑटोमेटिक एनालाइज़र है। उसके बाद जो है ये सेल काउंटर हमारे पास रखा है, ठीक है। उसके बाद आप इधर आ जाओगे तो यहाँ पर जो है आपको फ्रिज दिख रहा होगा, ठीक है। तो फ्रिज भी बहुत ज़रूरी है, रेफ्रिजरेटर, क्योंकि जो हमारे पास सॉल्यूशन होते हैं या रिएजेंट होते हैं या कुछ किट्स होते हैं जिनके द्वारा हम टेस्ट लगाते हैं, तो उनमें जो है इनको जो है हमें फ्रिज में स्टोर करके रखना होता है। तो ये जो है ज़रूरी चीज़ें जो है, तो इतना कुछ मैं आपको दिखा दिया, ठीक है। तो उसके बाद जो है अब जो है आप फ्रिज में देखेंगे तो इसमें जो है आपको ये आपको दिख रहा होगा, है ना। तो अलग अलग जो है ये रिएजेंट्स जो हैं हम इसमें स्टोर करके रखते हैं। डोर में रखने वाला रिएजेंट डोर में रखा जाता है, ठीक है, और फ्रीजर में रखना है तो फ्रिज में, और इस तरीके से जो है ये पूरा जो है फ्रिज में हम रिएजेंट्स को जो है स्टोर करके और किट को जो है स्टोर करके इसमें रख देते हैं, ठीक है। तो थोड़ा कुछ जो है जैसे कि मैं आपको बताऊंगा, तो इसमें बजट की यदि थोड़ा कुछ मैं आपको प्राइस बताऊं, जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर जो है इंक्यूबेटर रखा हुआ है, तो सर हैं मेरे साथ जो है, तो उसमें जो है मैं आपको बैक कैमरे से बता रहा हूँ, तो इसमें आपको समझ में ज़्यादा अच्छे से आ जाएगा। तो जैसे कि ये आपको इंक्यूबेटर दिख रहा होगा, तो सर इसकी प्राइस क्या होता है मार्केट में, जैसे कि हम परचेस करें तो इसका मतलब अभी तो इसका साइज़ तो मतलब मीडियम है, है ना, तो अपने लिए ये सफिशिएंट है ना एक बेसिक pathology. तो इसका जो है प्राइस अपने को कितने में मिल सकता है?
हाँ, ये पड़ेगा अपने लिए 8 से 10 हज़ार रुपये का।
8 से 10 हज़ार रुपये, है ना। उसके बाद जो है हम इधर आ जाएंगे तो ये जो है हमारे पास माइक्रोस्कोप है। अगर अच्छे से अच्छा माइक्रोस्कोप अपन मीडियम रेंज में अगर लेना चाहें तो वो कितने में पड़ेगा अपने को?
माइक्रोस्कोप ये 25 से 30 हज़ार।
25 से 30 हज़ार, है ना। तो 25 से 30 हज़ार ये हो गया। उसके बाद ये जो है हमारे पास सेंट्रीफ्यूज है, है ना, तो इसकी प्राइस क्या होती है, है ना, 2,500 से 3 हज़ार रुपये जैसे कि ये हो गया।
ये है 2,500 से 3 हज़ार की सिर्फ।
उसके बाद जो है हम इधर आ जाएंगे तो ये माइक्रो पिपेट्स आपको चाहिए होगा, तो है ना, हाँ, तो 1-1 हज़ार 1,500-1,500 हज़ार में जो है आपको ये माइक्रो पिपेट आपको जितना चाहिए उतना जो है आप ये अपने सुविधा के हिसाब से आपको जो लगता है वो आप ले सकते हैं।
1-1 हज़ार, 1,500-1,500 हज़ार की है।
उसके बाद जो है हम इधर आ जाएंगे तो आपको जैसे कि कलोरीमीटर मैंने बताया, कलोरीमीटर रखा हुआ है, है ना, तो कलोरीमीटर की प्राइस क्या है सर, है ना, तो 6 या 7 हज़ार में जो आपको कलोरीमीटर मिल जाएगा अच्छी क्वालिटी में।
सर 6 या 7 हज़ार।
और उसके बाद जो है अगर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करना है और आपको जो है मशीन वगैरह लेना है तो आप ये न्यू भी परचेस कर सकते हैं और सेकेंड हैंड भी मार्केट में आता है, तो आपकी सुविधा के हिसाब से आप देख सकते हैं। जैसे सर इनको अगर न्यू लेना है और सेकेंड हैंड दोनों का प्राइस में क्या फ़र्क होता है?
प्राइस में तो ये समझ लो कि आधे हो जाते हैं, जैसे 2,80,000 का न्यू आएगा।
अच्छा, कौन सा मशीन ये सेल काउंटर?
हाँ, सेल काउंटर।
हाँ,
तो ये समझ लो ये 1.5-2 लाख के करीब अपन को मिल जाएगा।
है ना, हाँ,
लेकिन लेकिन दिक्कत ये होती है कि ये मशीनें फॉल्ट देने लगती हैं
अच्छा, तो मतलब अपने हिसाब से न्यू लेना बेटर है, है है ना, न्यू लेना बेटर है।
सेकंड हैंड। हाँ, बेटर है, हाँ बेटर है।
उसके बाद ये हमारे पास जो बायोकेमिस्ट्री का सेमी ऑटो एनालाइजर है,
ये अपन सेकंड हैंड ले सकते हैं, ये ले सकते हैं।
अच्छा ये ले सकते हैं सेकेंड हैंड, है ना। तो ये मतलब अच्छे से वर्क करता है, है ना।
हाँ, ये अच्छे से काम करता है। इसमें अपन को कुछ नहीं करना है, अपन को सिर्फ अपना जो किट रहती है उसके अपन को पैरामीटर सेट करना पड़ता है और ब्लैंक स्टैंडर्ड लगा के और टेस्ट लगा दो, रीडिंग अच्छी आएगी।
हाँ अच्छा, हाँ हाँ। तो कुल मिलाकर के अगर अपन ये मशीनों को छोड़ दें तो बेसिक लेबोरेटरी खोलने के लिए अपने को एक अनुमान आप खर्चा बता दीजिए कितना हो सकता है,
1 लाख के करीब खर्चा आएगा बस।
है ना। हाँ, 1 लाख तक।
छोटे बड़े से लेके कोई सा भी सामान लेंगे तो 1 लाख के अंदर अपना काम हो जाएगा।
अच्छा, तो ये सारी चीज़ें जो है हमारे 1 लाख के अंदर जो है पूरा अपने सामान आ जाएंगे। और उसके बाद जो है जैसे कि आप सेटअप बड़ा भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं ये रैक है, आपको जो है कुछ सामान इसमें रखना है तो ये रैक रखे हुए हैं, आपको रिएजेंट रखना है, बहुत सारे जो है चीज़ें आपको दिख रहे होंगे, है ना। तो ये फर्नीचर के बने हुए हैं, तो आप अपने हिसाब से सुविधा के हिसाब से जो है ये बड़ा या छोटा आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये आपको जो है बेसिक लेबोरेटरी का आपको जो है ये मैंने आपको स्ट्रक्चर बता दिया और किस तरीके से जो इसको मेंटेन करना है, तो ये जो है आपको जो है मैंने आपको पूरा दिखा दिया और इनकी प्राइस भी आपको बता दिया। तो 1-1.5 लाख के समथिंग जो है आपको पूरा खर्चा आएगा। और जो है बाहर यदि आप रिसेप्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो है आपको अगर अलग से देखना है तो वो सारी चीज़ें जो है आपको अलग से मैनेज करना पड़ेगा। ये रिसेप्शन है, बैठने की सुविधा है, सामने बाथरूम है और ये जो टेबल लगा हुआ है, चेयर है और कलेक्शन सेंटर और उसके बाद जो है डस्टबिन की भी व्यवस्था है इसमें, ठीक है। देखना है तो वो सारी चीज़ें जो है आपको अलग से मैनेज करना पड़ेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ जो है मैंने मेरे को आपको बताना था। तो मुझे आशा है कि आपको जो है वीडियो आपको पसंद आई होगी और बहुत सारे डाउट आपके क्लियर हुए होंगे। और कोई सवाल है तो आप जो है मेरे को कमेंट बॉक्स पे सवाल कर देना, और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें और शेयर भी करें और अपने दोस्तों को भी बताएं ताकि जो है उनको भी बेनिफिट मिल सके। Thank you so much.